हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं एसएससी जीडी की नई भर्ती के बारे में। काफ़ी बच्चे परेशान हैं, बार बार कमेंट करके पूछ रहे हैं सर एसएससी जीडी की नई भर्ती कब आएगी, इसी साल आएगी या नेक्स्ट ईयर आएगी, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, जब तक मुझे भर्ती से रिलेटेड कोई अपडेट नहीं मिलता है तब तक मैं कोई वीडियो नहीं बनाता हूँ, ठीक है। फालतू बच्चों को गुमराह करने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो जो आज के न्यूज़पेपर में न्यूज़ आई है उसके बारे में बहुत डिटेल से मैं आपको समझाने वाला हूँ। कुल कितने पद खाली हैं बाबू, आप देखेंगे चौरासी हज़ार आठ सौ छियासठ पद खाली हैं। कहाँ कितने पद हैं सब कुछ डिटेल में आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। इस साल आएगी भर्ती या नहीं आएगी वो भी बहुत अच्छे समझेंगे, और आएगी तो क्यों आएगी ये भी हमको समझना है। सबसे पहले आप देखेंगे जो आज के न्यूज़पेपर में न्यूज आई है, तो अगर आपने न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा ये इस खबर को बहुत अच्छे से आपने पढ़ा होगा। केंद्रीय सशस्त्र बलों में चौरासी हज़ार आठ सौ छियासठ पद खाली, ठीक है। सीआरपीएफ और बीएसएफ जैसे छह केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों सीएपीएफ में कुल चौरासी हज़ार आठ सौ छियासठ पद खाली पड़े हैं। केंद्र सरकार ने राज्यसभा में बताया कि सीएपीएफ में स्वीकृत पदों की कुल संख्या जो है कितनी है, दस लाख है, ठीक है। अब हम देखें कहाँ कितने पद खाली हैं, तो आप देखेंगे सीआरपीएफ में सबसे ज़्यादा पद खाली हैं उनतीस हज़ार दो सौ तिरासी, बीएसएफ में उन्नीस हज़ार नौ सौ सतासी, सीआईएसएफ में उन्नीस हज़ार चार सौ पिछहत्तर, एसएसबी में आठ हज़ार दो सौ तिहत्तर, आईटीबीपी में चार हज़ार एक सौ बयालीस और असम राइफल में तीन हज़ार सात सौ छः, ठीक है। ये पद खाली पड़े हैं। क्या सर चौरासी हज़ार पदों पर वैकेंसी आएगी, कितने पदों पर आएगी, तो वो भी बहुत अच्छे से हम समझने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है अभी आपकी ये भर्ती चल रही है एसएससी जीडी की जो है दो हज़ार बाईस तेईस, ठीक है। लगभग छियालीस हज़ार पदों पर ये भर्ती चल रही है, ठीक है, क्लियर है। तो उन बच्चों को बहुत ज़्यादा इंतजार है जिन बच्चों का पेपर ये ख़राब हुआ है, ठीक है। जिन बच्चों का पेपर ठीक नहीं हो किसी भी कारण हो सकता है, और जिन बच्चों को इसमें मौका नहीं मिला तो बहुत बच्चे बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि एक एसएससी जीडी की ही भर्ती होती है जिसमें बहुत पदों पर वैकेंसी आती है, और जिनकी हाइट बच्चों की ठीक होती है, फिजिकल ठीक होता है, तो वो अगर थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं तो आसानी से सिलेक्शन ले लेते हैं। इसलिए बच्चों को बहुत ज़्यादा इसका इंतजार रहता है और रहना भी चाहिए क्योंकि आसानी से नौकरी मिल जाती है। तो सबसे पहले आप देखेंगे ये भर्ती, पहले इसकी बात कर लेते हैं और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इस साल भर्ती आएगी या नहीं आएगी। सबसे पहले आप देखेंगे जो आपकी जो भर्ती चल रही है छियालीस हज़ार पदों पर, छियालीस हज़ार प्लस पद हैं, तो इतने पदों पर जो भर्ती चल रही है, आपने देखा होगा जो ऑनलाइन की डेट थी उससे पहले ही इन्होंने जो डेट इन्होंने नोटिफिकेशन बताई थी पहले ही कि हम जब से ऑनलाइन शुरू कराएंगे, तो इन्होंने उससे पहले ही ऑनलाइन कराने शुरू कर दिए, ठीक है। उसका कारण आप समझेंगे और आप देखेंगे भर्ती को बहुत तेज़ी से ये चला रहे हैं, भर्ती को बहुत तेज़ी से चला रहे हैं। एकदम ही इन्होंने एग्जाम शुरू कर दिए और एक महीने के अंदर एग्जाम कंप्लीट हो गए।
ठीक है। और आंसर की भी आ चुकी है और आप देखेंगे कुछ ही टाइम में इसका रिजल्ट भी जारी ये कर देंगे, ठीक है। मार्च के लास्ट तक आप मान के चल सकते हैं इसका रिजल्ट जारी ये कर देंगे, ठीक है। तो ये पूरी कोशिश करेंगे कि दिसंबर तक ज्वाइनिंग दे दें, पूरी कोशिश रहेगी इनकी दिसंबर तक ज्वाइनिंग दे दें, ठीक है। कब तक? दिसंबर तक ज्वाइनिंग दे दें। और दिसंबर तक ज्वाइनिंग देने के बाद कोशिश रहेगी, क्योंकि 24 में चुनाव है, मेन कारण है 2024 में चुनाव, मेन जो कारण है भर्ती आने का वो है चुनाव। 2024 में चुनाव है बाबू, जब चुनाव है तो सरकार पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि वोट बैंक जो होता है युवाओं का वो भर्तियों पर डिपेंड करता है। युवा जो वोट देता है वो उसे ही देता है, देखता है कितनी वैकेंसी सरकार में निकली है और कैसे भर्ती हुई है, ठीक है। तो सरकार पूरी कोशिश करेगी युवाओं को लुभाने का, ठीक है। युवाओं को लुभाने का सबसे बढ़िया मौका यही है, क्योंकि इसलिए भर्ती को तेज चला रहे हैं कि इसकी हम ज्वाइनिंग दे दें और इस भर्ती को निकाल दें। चौरासी हज़ार पदों पर आएगी क्या सर, ये मैं क्लियर नहीं कह सकता, और जहां तक मुझे अनुमान है क्योंकि कुछ पद तो ये नेक्स्ट ईयर के लिए छोड़ देते हैं, तो पचास हज़ार प्लस पदों पर आपको भर्ती देखने को मिलेगी जहां तक मुझे लगता है, ठीक है। अब भर्ती जो आएगी बाबू आपकी दिसंबर के लास्ट, इसके लास्ट में दिसंबर में आ जाएगी बाबू, जहां तक मुझे लगता है 2023 के दिसंबर में आपको भर्ती देखने को मिल जाएगी, ये मुझे लगता है, मेरा अनुमान है, ठीक है। क्योंकि सरकार जिस तेजी से इस पर काम कर रही है भर्ती पर, और इतने पद खाली पड़े हुए हैं, तो सरकार क्यों दूसरे को मौका देगी, वो खुद भर्ती निकालेगी ना, खुद वोट बैंक बनाएगी अपना। तो आपको भर्ती जो देखने को मिल सकती है 2023 के दिसंबर तक आपको भर्ती देखने को मिल सकती है लगभग पचास हज़ार प्लस पदों पर, ठीक है। अगर किसी कारण से तेईस में नहीं आती है तो चौबीस में तो हंड्रेड वन परसेंट भर्ती आपको देखने को मिलेगी, ये आप मान के चलिए, ठीक है। तो आप ज़्यादा परेशान ना हो, अपनी तैयारी को अच्छे से करते रहिए, क्योंकि आपके जिस भी बच्चों के पेपर ख़राब हुए हैं, ये जो भर्ती चल रही है, तो उसका कारण जानिए पहले, हमारा पेपर ख़राब क्यों हुआ है, ठीक है। आप देखेंगे जिस भी बच्चों का पेपर ख़राब हुआ होगा तो आपने देखा होगा, या तो आपने पहले पढ़ाई बिल्कुल नहीं की होगी, ठीक है, या टाइमिंग की दिक्कत, बच्चों से टाइम मैनेज नहीं हुआ होगा। सबसे मेन बात टाइमिंग की थी, क्योंकि बहुत बच्चे आपको ऐसे मिल जाएंगे पढ़ने में बहुत अच्छे हैं, मैथ्स का अगर उनको कोई भी क्वेश्चन दे तो वो बना तो देंगे, पर उसके करने में चार से पाँच मिनट लगा देंगे। तो बाबू ऐसा मैथ्स नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपको पता है साठ मिनट होते हैं और अस्सी क्वेश्चन होते हैं। कितने? अस्सी क्वेश्चन। साठ मिनट में अस्सी क्वेश्चन, तो आपको पता लगना चाहिए कि हमारी स्पीड होनी चाहिए, क्वेश्चन को सॉल्व करने की हमारी स्पीड होनी चाहिए। मैथ्स का क्वेश्चन तीस से चालीस सेकंड में कोई भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाना चाहिए, ठीक है, तीस से चालीस सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व हो जाना चाहिए। ये कैसे होगा बाबू? ये प्रैक्टिस से होगा। किससे होगा? प्रैक्टिस से। कितनी आप प्रैक्टिस करते हैं उससे ये पता चलता है, तभी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे जल्दी, ठीक है। तो मैं आपसे बस यही रिक्वेस्ट करूंगा, ज़्यादा समय आपके पास नहीं है, क्योंकि आप उस टाइम ही तैयारी शुरू करते हैं तो इसलिए आप मार खा जाते हैं, ठीक है।
और आप देखेंगे कुछ बच्चे ऐसे होंगे जल्दबाजी में बहुत इजी इजी क्वेश्चन बच्चों ने गलत किए होंगे और आप देख रहे होंगे बच्चों को लग रहा होगा कि यार मेरे 10 नंबर और होते अभी तो मेरा सिलेक्शन हो जाता। वैसे अभी रिजल्ट नहीं आया पर अपने आप से लगने लगता है जब बच्चों के नंबर हम देखते हैं तो यार मेरे 5 क्वेश्चन और ठीक हो जाते तो मेरा नंबर आ जाता। और वो 5 क्वेश्चन वही होते हैं जो बिल्कुल इजी होते हैं, हम कर सकते थे बट हमने वहाँ पर नहीं किए, हमसे हुए नहीं, जल्दबाजी में गलत कर दिए या इतनी प्रैक्टिस नहीं थी, भूल गए उनको, ठीक है। तो इसको ही आपको दूर करना है, इस बीमारी को दूर करना है आपको, ठीक है। मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, बस पढ़ते रहिए, आपको भर्ती देखने को मिल जाएगी। इस साल के लास्ट नहीं तो 24 में तो पक्का मिलेगी। और मुझे 50% कह सकता हूँ मैं, 50% पूरे पूरे चांस है कि इस साल के इस साल के लास्ट में आपको भर्ती देखने को मिल जाए। तो आपको इतना परेशान नहीं होना। अगर आपका फिजिकल फिट है, अगर आपकी हाइट ठीक है, तो आप एसएससी जीडी को टारगेट करिए। अगर आप और किसी फोर्स को ज्वाइन नहीं करना चाहते तो उसको ज्वाइन करिए और अच्छे से तैयारी करते रहिए। अगर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं तैयारी छोड़े बैठे हैं, बाबू इतनी भर्ती चल रही है, फॉर्म डालिए, फॉर्म डालिए। और सबका मैथ सेम होता है, मैथ्स को अच्छे से पढ़िए, रीजनिंग सबकी सेम होती है, रीजनिंग को पढ़िए। और आपको पता है जीके सबकी सेम होती है लगभग, जीके को पढ़िए। बात हिंदी पर आ जाती है, बाबू हिंदी की टेंशन आपको नहीं लेनी है। मैंने जिस तरीके से हिंदी इस बार पढ़ाई थी और उससे अच्छे तरीके से आपको हिंदी पढ़ाने वाला हूँ। इस बार मुझको इतना टाइम नहीं मिला था, ठीक है, इस बार मुझको इतना टाइम नहीं मिला था, बट अब के जो शुरू करूँगा मैं क्लासें, फॉर्म से पहले ही जैसे ही भर्ती का पता चलेगा बहुत अच्छे से मैं आपको चारों सब्जेक्ट पढ़ा दूंगा, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस बार भी बहुत बच्चों ने मुझसे पढ़ के बहुत अच्छे अच्छे नंबर पाए हैं। जब रिजल्ट आएगा तो मैं आपको सबको दिखाने वाला हूँ किस बच्चे कितने मार्क्स थे और कैसे सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। तो बस आपसे इतनी सी रिक्वेस्ट करता हूँ, भर्ती आपको देखने को मिल जाएगी, भर्ती के लिए परेशान ना होइए, बस प्रैक्टिस ज़्यादा करिए और क्वेश्चन देखिए, प्रैक्टिस सेट लगाकर हम कितना स्कोर कर पा रहे हैं। क्योंकि बहुत बच्चे इस भर्ती का भी इंतजार कर रहे थे जो हमारी 2022-23 वाली चल रही है, अब एग्जाम हो गया, अब वो पछता रहे हैं। मैंने पहले ही बोला था अच्छे से पढ़ाई कर लो, कर लो, कर लो, नहीं करेंगे वही गलती अब करोगे तुम, बाद में फिर मुंह को देखते रहोगे, अब तो प्रैक्टिस करोगे नहीं, ठीक है। तो बस इतनी सी रिक्वेस्ट है बाबू आपसे, अच्छे से पढ़ाई करिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बस एक साल अच्छे से तैयारी कर लीजिए, ठीक है। क्योंकि अगर आप पहले ही पढ़ लोगे तो आपको प्रैक्टिस के लिए टाइम मिल जाता है, आप रिवीजन अच्छे से कर पाते हैं। आप एक दो महीने पहले क्या रिवीजन आप कर लेंगे, क्या तैयारी कर लेंगे, कुछ भी नहीं हो पाता उसमें, और जो क्वेश्चन सही होने वो भी हम गलत कर देते हैं जल्दबाजी में, ठीक है। तो अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही था।